हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Seeds जर्मिनेशन को लेके। अगर आप मार्केट से हाइब्रिड Seeds या देसी Seeds परचेज करके लेके आए हैं तो आप कैसे पता करेंगे कि वो Seeds अच्छे हैं और कितने Seeds उसमें से जर्मिनेट करेंगे। तो आज की इस video में मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूँ Seeds को Check करने का कि Seeds जर्मिनेट करेंगे और Seeds अच्छे हैं या बेकार हैं। तो इसके लिए आपको मैं दो तरीके बताने वाला हूँ। पहले तरीके में देखिए, मैंने कुछ वेजिटेबल के Seeds लिए हैं, मैं हाइब्रिड Seeds परचेज करके लेके आया हूँ मार्केट से। और देखिए मेरे पास चुलाई का पैकेट भी है, तो मेरे पास पहले से ही कुछ Seeds हैं जिसको मैंने अपने बर्तन के अंदर निकाल लिया है। तो पहले तरीके में करना क्या है, आपको अपने बर्तन के अंदर अपने Seeds को निकाल लेना है। किसी भी बर्तन के अंदर आप रख सकते हैं और निकालने के बाद उसमें आपको सिंपल पानी फिल कर देना है, यानी अपने Seeds को अच्छे से पानी में डुबो देना है और उसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। 10 से 15 मिनट बाद जब आप Seeds को देखेंगे, जो Seeds आपके पानी के ऊपर होंगे उस Seeds आपके ख़राब Seeds होंगे और जो Seeds आपके नीचे बैठे होंगे, मतलब बॉटम में होंगे जो वाटर के, वो ही Seeds आपके जर्मिनेट करेंगे। और इन्हीं Seeds को आप जर्मिनेट करेंगे अगर जो बॉटम के अंदर है उनको अपने गमलों या अपने गार्डन के अंदर लगाओगे तो आपको 100% जर्मिनेशन सक्सेसफुल मिलेगा आपको। अगर आप ऊपर के Seeds को लगा देंगे तो आपको जर्मिनेट नहीं करेंगे, तो आप ऊपर के Seeds को बाहर निकाल के दूसरे Seeds को आप जर्मिनेट करेंगे जो आपके बॉटम में है वाटर के अंदर। ये तो है पहला तरीका Seeds को पहचानने का कि कौन से Seeds जर्मिनेट करेंगे और अच्छे हैं या बेकार हैं। दूसरा तरीका मैं आपको देता हूँ, जो आप Seeds लेके आए हो मार्केट से या आपके पास पहले से रखे हैं, उनको Check करने का तरीका क्या है। उसके लिए आपको देखिए करना क्या है, आपको लेना है अपने Seeds को और Seeds को लेने के बाद लेना है साथ में टॉयलेट पेपर अगर आपके पास है या फिर आपके पास टिश्यू पेपर है तो उसमें अपने Seeds को आपको रखना है। रखने के बाद अपने Seeds को टॉयलेट पेपर से अच्छे से कवर कर देना है। कवर करने के बाद उसको पानी से स्प्रे कर देना है ताकि हमारा टॉयलेट पेपर अच्छे से गीला हो जाए। और फिर उसको ऐसी पॉलीथीन में रखना है जिसमें एयर पास ना हो सके या फिर किसी बॉक्स में रख सकते हैं। तो इसके लिए मैं पॉलीथीन में रख देता हूँ और पॉलीथीन में रखने के बाद इसको टाइटली पैक करके 24 आवर्स से लेकर 48 आवर्स के लिए वेट करते हैं। अगर आपके Seeds 24 घंटे बाद या 48 घंटे बाद जर्मिनेट कर गए तो आपके Seeds अच्छे हैं और उनका जो जर्मिनेशन है वो 100% आपको मिलेगा। तो ये दो तरीके हैं आपको Seeds को Check करने के कि Seeds आपका जर्मिनेट करेगा और वो Seeds आपका अच्छा है या नहीं है। तो आप इन दो तरीके का यूज करके अपने Seeds को Check कर सकते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी? जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और video को शेयर करना ना भूलें। Thank you.